हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का Awadh Academy के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए Discount का पार्ट टू लेकर उपस्थित हूँ। इसमें आज हम आप लोगों को कुछ discounts के जो टाइप्स के सवाल बचे हुए थे उस टाइप को हम बताएंगे और उसके बाद हम आपको क्वेश्चन देंगे जिसके लिए आपको आपके पास पंद्रह सेकंड का टाइम होगा जिसमें आपको उत्तर देना होगा। तो चलिए बिना देर किए हम अपने सेशन की तरफ चलते हैं। और ये रहा आज की स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न। एक वस्तु का अंकित मूल्य आठ सौ रुपये है, वह पाँच सौ छिहत्तर रुपये में दो बट्टा देकर बेच दिया जाता है। यदि पहला बट्टा दस प्रतिशत का हो तो दूसरा बट्टा क्या है? देखिए ध्यान से, एक वस्तु आठ सौ रुपये, अंकित मूल्य कितना है? आठ सौ रुपये है और पाँच सौ छिहत्तर रुपये में दो बट्टा देकर बेच दिया जाता है। पहला बट्टा दस प्रतिशत, दूसरा बट्टा, चाहे आप इसे एक लाइन में लगाना चाहे तो एक लाइन में लगा सकते हैं, दो टुकड़े में लगाना चाहें दो टुकड़े में लगा सकते हैं। चलिए हम आपको दो टुकड़े में पहले बता देते हैं कैसे लगाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप करेंगे, क्या करेंगे, देखो, देखो जैसे देखो आपका आठ सौ रुपये है, आठ सौ रुपये का दस प्रतिशत का बट्टा देगा बाबू, कितना लेगा? नब्बे प्रतिशत लेगा। दो जीरो दो जीरो कट गया, आठ नवा बहत्तर, सात सौ बीस रुपये दस प्रतिशत बट्टा के बाद हुआ, लेकिन बेच कितने में रहा है? पाँच सौ छिहत्तर। तो अतिरिक्त तो छूट कितनी दे रहा है? सात सौ बीस में पाँच सौ छिहत्तर घटा दीजिए तो आपका दस में छः गया चार आपका, ठीक है, ग्यारह में सात गए सत्तर, ग्यारह छः में पाँच गया। अतिरिक्त छूट कितने की मिली? एक सौ चौवालीस रुपये की छूट मिली है। और ये छूट किस पे मिली है? सात सौ बीस रुपये की। तो निकाल लीजिए एक सौ चौवालीस गुणे सौ बटे सात सौ बीस, तो आपका एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है, बारह छंग बहत्तर, बारह बारह में एक सौ चौवालीस, छः दूनी बारह, दस दूनी बीस, बीस प्रतिशत की अतिरिक्त छूट मिली है। अगर इसे एक लाइन में लगाना चाहते हैं तो सीधा सीधा रख दीजिए आठ सौ गुणे दस प्रतिशत की छूट लिया तो कितना लिया? नब्बे प्रतिशत लिया। फिर गुणे, भैया कितने प्रतिशत की छूट दे रहा है हमें नहीं पता, तो हम छूट को हमेशा सौ में घटा के लिखते हैं, सौ माइनस एक्स प्रतिशत की छूट है और इस छूट को देने के बाद कितने बेच रहा है? पाँच सौ छिहत्तर रुपये में बेच रहा है। अब इसे सरल कर देंगे बाबू, दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो से इधर आपका एक जीरो कट गया, आठ नवा बहत्तर बटे बहत्तर गुणे सौ माइनस यक्स बटे दस बराबर पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। तो आप इसका चाहे इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो, चाहे गुणा भाग दे दो इसको, इधर गुणा है तो उधर जाएगा भाग हो जाएगा, ठीक है। तो आप कर दो, अगर इससे करोगे तो दो अंक बाद दशमलव लग जाएगा, सेवन पॉइंट टू हो गया, तो सौ माइनस यक्स बराबर पाँच सौ छिहत्तर बटे सेवन पॉइंट टू, दशमलव है जीरो यहाँ बढ़ गया, काट दो भैया, बारह छंग बहत्तर, और बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, ठीक है, अड़तालीस और नौ सत्तावन, बारह अट्ठे छियानवे, जीरो छः अट्ठे अड़तालीस। देखो सौ माइनस एक्स बराबर अस्सी, तो भैया सौ माइनस अस्सी इधर चला, अस्सी चला गया इधर, बराबर एक्स, तो एक्स बराबर सौ में से अस्सी घट गया कितना, बीस प्रतिशत का, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्याम ने एक वस्तु को अंकित मूल्य पर तीन तीस प्रतिशत की छूट पर खरीदा और पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये में बेच दिया, तो उस वस्तु का अंकित मूल्य बताएं। कह रहा है श्याम ने एक वस्तु को अंकित मूल्य पर तीस प्रतिशत की छूट देकर खरीदा और पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर इतने में बेच दिया, तो उस वस्तु का अंकित मूल्य बताएं। भैया देखो आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये जो क्या है, ये लाभ सहित क्या है, विक्रय मूल्य है, ठीक है, ये विक्रय मूल्य है। और क्या कहा है, एक वस्तु को अंकित मूल्य पर उसका जो छपा हुआ मूल्य था उस पर तीस प्रतिशत की छूट पर खरीदा था और उसने पच्चीस प्रतिशत का लाभ लेकर इतने बेच दिया। आप अच्छी तरह जानते हो कि अंकित मूल्य पर दी गई छूट, अंकित मूल्य पर दी गई छूट जो होती है वो विक्रय मूल्य के बराबर होती है, लेकिन यहाँ पर उसका खरीद रेट अलग है और बेचने की दर अलग है। तो सबसे पहले आप उसका क्रय मूल्य निकाल लीजिए, उसे कितने का लाभ हुआ बाबू, पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। लाभ हमेशा कहाँ होता है, क्रय मूल्य पे होता है, तो माना, माना उसका क्रय मूल्य कितना है, यक्स है, और इस पे पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ गुणे एक सौ पच्चीस बटे सौ, और कितने में बेचने पर, आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये में बेचने पर। ठीक है भैया, तो बस काट डालिए, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, पाँच एकम पाँच, तीन आठ, पाँच सत्ते पैंतीस, दो सैंतीस, पंचम पच्चीस, जीरो चार का इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यक्स बराबर जीरो चार पंचे बीस की शून्य हासिल दो, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस की शून्य हासिल तीन, चार एकम चार तीन सात, सात हज़ार रुपये बाबू उसका सीपी था। और जब श्याम ने इस वस्तु को सात हज़ार रुपये पे खरीदी थी तो कितने का Discount लिया था, तीस परसेंट का ना। तो print price equal to PP equal to PP equal to माना पीपी क्या है, वाई है, और इस पे तीस प्रतिशत की छूट दी गई थी, कितना मिला था, सत्तर प्रतिशत मिला था, और कितने का दिया था, सात हजार का। एक जीरो से बाबू एक जीरो कट गया, सात एकम सात, एक हजार, एक हजार दहम दस हजार, दस हजार रुपये उसका प्रिंट प्राइस था। ठीक है भैया, तो उस वस्तु का अंकित मूल्य क्या था, दस हजार रुपये था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु किसी वस्तु पर 20 प्रतिशत की छूट देने के बाद भी 60 प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है। यदि 25 प्रतिशत की छूट दी जाए तब कितने प्रतिशत का लाभ प्राप्त होगा? भैया देखो, कोई वस्तु है जिस पे 20 प्रतिशत की छूट देते हैं तो 60 प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है ना। माना भाई हमने मान लिया सीपी कितना है, सौ रुपये है, तो भैया साठ प्रतिशत का जब लाभ होगा तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, एक सौ साठ हो गया। और यह विक्रय मूल्य एक सौ साठ तब आया जब पच्चीस प्रतिशत की, सॉरी बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद आया ना। तो भैया print price equal to PP निकाल लीजिए, पीपीएक्स है और इस पर बीस प्रतिशत की छूट दी गई तो अस्सी प्रतिशत लिया गया और कितना मिला एक सौ साठ, तो अस्सी दूना एक सौ साठ, यक्स बराबर दो सौ, इसका प्रिंट प्राइस दो सौ रुपये हो गया भैया। कह रहा है यदि पच्चीस प्रतिशत की छूट दे जाती तो कितने प्रतिशत का लाभ होता, छूट हमेशा अंकित मूल्य पर दी जाती है। तो भैया दो सौ पे आप पच्चीस प्रतिशत की छूट देंगे तो कितना लेंगे, पचहत्तर लेंगे, दो जीरो दो जीरो कर देंगे, पचहत्तर दूना एक सौ पचास, एक सौ पचास रुपये। अतः लाभ बराबर भैया सौ रुपया, सौ रुपये था, एक सौ पचास रुपये में बिक रहा था, कितने रुपए का फायदा, फिफ्टी परसेंट का, फिफ्टी परसेंट का फायदा होगा, पचास प्रतिशत का लाभ होगा। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। दो दुकानदार एक ही सूची मूल्य पर दो मशीनें बेचते हैं। पहला ग्राहक को दो क्रमिक बट्टा तीस प्रतिशत और छः प्रतिशत देता है, जबकि दूसरा बीस प्रतिशत और सोलह प्रतिशत देता है। ग्राहक के लिए कौन सा बट्टा फायदेमंद होगा? भाई ग्राहक को फायदा कौन है जिसमें ज़्यादा छूट मिलेगी, तो निकाल लीजिए भैया, निकाल लीजिए तीस प्रतिशत प्लस छः प्रतिशत माइनस तीस गुणे छः बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया भैया, तीस छः छत्तीस माइनस छत्तीस अठारह, एक दशमलव आठ, भाई दस से गुणा भाग दे देंगे तो एक दशमलव आठ आ जाएगा, घटा दीजिए भैया, दस में से आठ गए दो, यहाँ बचा पाँच, पाँच में से गया चार भैया, पहले पे मिला चौंतीस दशमलव दो प्रतिशत का बट्टा। दूसरा देख लो बाबू, बीस प्रतिशत तथा सोलह प्रतिशत माइनस बीस गुणे सोलह बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया, सोलह दूनी बत्तीस, तीन दशमलव दो, तो भैया बीस दस तीस, छः छत्तीस, छत्तीस माइनस तीन दशमलव दो कर दीजिए, तो दस में से दो गया आठ बाबू, यहाँ बचा पाँच, पाँच में से तीन गए दो, बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत। देखो भैया पहला चौंतीस दशमलव दो प्रतिशत मिल रहा है, दूसरा बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत मिल रहा है, तो ग्राहक को कौन सा फायदा मिल गया भाई, जितना जिसमें ज़्यादा छूट मिलेगी तो उसके लिए फ़ायदेमंद कौन सा है, पहला बट्टा श्रेणी जो है ग्राहक के लिए फ़ायदेमंद है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पुस्तक को विक्रेता छपे हुए मूल्य पर आठ प्रतिशत बट्टा देकर बेचता है तथा एक सौ तथा पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाता है। पुस्तक का क्रय मूल्य तथा छपे मूल्य का अनुपात बताओ। बहुत सिंपल, एक एक पुस्तक विक्रेता छपे हुए मूल्य पर आठ प्रतिशत का बट्टा देता है और पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाता है। भाई माना उसका सीपी कितना है, सौ सौ है, तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा भैया, पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह। और वह छपे हुए मूल्य पर आठ प्रतिशत का बट्टा देता है, भाई जब आठ प्रतिशत का बट्टा देगा तभी तो विक्रय मूल्य से मिल रहा है। माना उसका पीपी कितना है, यक्स रुपए है, आठ प्रतिशत का बट्टा दे रहा है, कितना ले रहा है बाबू, बानवे प्रतिशत ले रहा है और कितने में बेच रहा है, एक सौ पंद्रह रुपये में। सरल कर दीजिए, तो आपका सरल कर दीजिए भैया, दो चौक आठ, एक नौ, दो छंग बारह, दो पंचे दस, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो पच्चीस में पचास, ठीक है, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह, ठीक है, तो पच्चीस को पाँच में गुणा कर हो जाएगा तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस। भैया देखो क्रय मूल्य सौ रुपये है, अंकित मूल्य एक सौ पच्चीस रुपये है। पूछा क्या है, पुस्तक के क्रय मूल्य तथा छपे हुए मूल्य का अनुपात, अर्थात सीपी अनुपाते पीपी, प्रिंट प्राइस। तो क्रय मूल्य बाबू सौ है, प्रिंट प्राइस एक सौ पच्चीस है, तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, चार अनुपाते पाँच। कंफर्म। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो भैया अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, इसमें आप लोगों को हम पंद्रह सेकंड का टाइम देंगे, पंद्रह सेकंड में आपको उत्तर रिप्लाई करना है, ठीक है। क्वेश्चन है, यदि अंकित मूल्य का अंकित मूल्य तथा लागत मूल्य में तीस, अंकित मूल्य लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है, अंकित मूल्य लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है तथा अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट दी गई हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। टाइम स्टार्ट है आपका। बहुत अच्छे, गुड, ओके भैया, टाइम अप हो गया, टाइम अप हो गया। ध्यान दीजिए क्वेश्चन को, ध्यान दीजिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है बाबू कि अंकित मूल्य लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है। अंकित मूल्य मतलब आपका प्रिंट प्राइस, जो प्रिंट प्राइस है आपका पीपी जो है, पीपी अंकित मूल्य जो है लागत मूल्य से, पीपी जो है वह क्रय मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है। माना क्रय मूल्य कितना है, सौ है, तो अंकित मूल्य कितना हो जाएगा बाबू, एक सौ तीस हो जाएगा। तथा अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट दी जाती है, तो भैया दस प्रतिशत की छूट देगा तो विक्रय मूल्य बराबर क्या हो जाएगा बाबू, अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देगा तो कितना लेगा, नब्बे प्रतिशत। बस एक जीरो से एक जीरो कट गया, तेरह नौया एक सौ सत्रह। भैया सौ रुपये में खरीदा है, एक सौ सत्रह रुपये में बेच रहा है, तो लाभ बराबर कितना हो जाएगा? लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, एक सौ सत्रह माइनस सौ इक्वल टू सत्रह, सत्रह प्रतिशत का इसे लाभ। जब सौ पे गणना करेंगे डायरेक्ट जो अंतर आएगा उतने प्रतिशत का लाभ यहाँ जो रहेगा वो हो जाएगा, ठीक है। तो सत्रह प्रतिशत का इसे लाभ हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु किसी वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट देकर चार किसी वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट देकर चार सौ पचास रुपये में बेच दिया जाता है, तो उस वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? टाइम स्टार्ट। भैया टाइम अप हो गया, टाइम अप हो गया, ध्यान दीजिए क्वेश्चन को। किसी वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट देकर चार सौ पचास रुपये में बेच दिया जाता है, वस्तु को दस प्रतिशत की छूट देता है और इतने में बेच दिया जाता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या है? भाई माना अंकित मूल्य पीपी क्या है, यक्स है, और भाई अंकित मूल्य पर ही छूट दी जाती है, इस पे दस प्रतिशत की छूट दी गई तो कितना लिया गया, नब्बे प्रतिशत लिया गया, और कितने में बेचा गया, चार सौ पचास, क्योंकि जब भी हम छूट देखते हैं हमें क्या मिलता है, विक्रय मूल्य मिलता है। चलो सरल कर दो, एक जीरो से जीरो कट गया, नौ पचे पैंतालीस, सौ पंचे पाँच सौ, बाबू प्रिंट प्राइस इसका पाँच सौ रुपये है। D is the right answer, इनमें से कोई नहीं। ओके, कोई डाउट? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रेडियो विक्रेता अंकित मूल्य पर 20 प्रतिशत छूट देने के बाद भी 15 प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। 20 प्रतिशत की छूट देने के बाद भी 15 प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है, रेडियो का अंकित मूल्य क्या है? टाइम स्टार्ट। ओके भैया टाइम अप हो गया, टाइम अप हो गया, ध्यान दीजिए क्वेश्चन को। जी हाँ क्वेश्चन को ध्यान दीजिए। एक एक रेडियो विक्रेता अंकित मूल्य पर 20 प्रतिशत छूट देने के बाद भी 15 प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। क्या किया, 20 प्रतिशत की छूट दिया, छूट हमेशा क्या दी, किस पे दिया जाता है, अंकित मूल्य पर। 20 प्रतिशत की छूट देने के बाद भी 15 प्रतिशत का लाभ, लाभ हमेशा कहाँ होता है, क्रय मूल्य पर। तो रेडियो का अंकित मूल्य क्या है बाबू? अरे भाई माना क्रय मूल्य क्या है उसका, सौ हो गया, तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा भाई, पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो रहा है, विक्रय मूल्य कितना हो गया, एक सौ पंद्रह। अंकित मूल्य आपको नहीं पता, माना प्रिंट प्राइस उसका क्या है, यक्स रुपए है, और इस पे क्या किया इसने, बीस प्रतिशत की छूट दिया तो कितना लिया, अस्सी प्रतिशत, और छूट देने के बाद जब निकलेगा तो क्या मिलेगा इसका, विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्या निकला है बाबू आपका, एक सौ पंद्रह, बस काट दो, बीस चौक अस्सी, बीस पंचे सौ।
अब इसे, इसको इधर भाग करा दो तो चार दूनी आठ, तीन ग्यारह, चार आठ बत्तीस, तीन पैंतीस, चार सते अट्ठाईस, दो तीस, चार पंचे बीस, पाँच का इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो भैया यक्स बराबर पंचम पच्चीस की पाँच हासिल दो, पाँच सात पैंतीस, दो सैंतीस, सात हासिल तीन, पाँच चालीस, तीन तैंतालीस, तीन हासिल चार, पाँच दो दस चार चौदह, दो अंक बाद दशमलव। भैया यक्स का मान हो गया, प्रिंट प्राइस हो गया एक सौ तैंतालीस दशमलव सात पाँच रुपये। तो भैया लाभ बराबर, लाभ बराबर कितना हो गया, एक सौ तैंतालीस दशमलव सात पाँच माइनस सौ ना equal to forty three point seven five रुपये। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य से तैंतालीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत अधिक, तो पैंतीस प्रतिशत अधिक, बीस प्रतिशत अधिक, पंद्रह प्रतिशत, उपयुक्त में से कोई नहीं। D is the right answer, confirm. क्रय मूल्य से forty three point seven five percent अधिक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। रमेश एक, एक पंखा उसकी अंकित कीमत से पच्चीस प्रतिशत बट्टे पर खरीदता है, वह उसे छह सौ साठ रुपये में बेचकर दस प्रतिशत का मुनाफा कमाता है। पंखे का अंकित, पंखे की अंकित कीमत क्या थी? टाइम स्टार्ट है भैया, टाइम अप, टाइम अप हो गया। ध्यान दीजिए, सवाल कह, कह रहा है कि रमेश एक पंखे का, पंखे को उसकी कीमत से पच्चीस, उसकी अंकित कीमत से पच्चीस प्रतिशत बट्टे पर खरीदता है, वह उसे छह सौ साठ रुपये में बेचकर दस प्रतिशत का लाभ कमाता है। तो पंखे की कीमत क्या है भाई? माना उसका क्रय मूल्य क्या था, चाहे क्रय मूल्य आप निकालना चाहो तो निकाल लो भाई। माना सीपी बराबर क्या था, यक्स था, और इस पे दस प्रतिशत का लाभ मिला गुणे एक सौ दस बटे सौ बराबर कितना हो गया, छः सौ साठ। काट दो भैया, ग्यारह छक्का छाछठ, यक्स बराबर छः सौ रुपये उसका खरीद दाम पड़ा था, किसका, रमेश का। और यह अंकित कीमत पर कि, कितने बट्टे खरीदा था, पच्चीस प्रतिशत ना। तो भैया पीपी बराबर अंकित मूल्य बराबर अंकित मूल्य वाई मान लीजिए, और इस पे पच्चीस प्रतिशत का बट्टा मिला था, दिया कितना था, पचहत्तर प्रतिशत, और देकर कितने दिया था, छः सौ रुपये। बस पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन दूनी छः, दो चौक आठ। अब भैया अंकित मूल्य इसका कितना था, आठ सौ रुपये अंकित मूल्य था। A is the right answer, confirm. आप इसे लगाना चाहो तो एक लाइन में भी लगा सकते हो। एक लाइन में कैसे लगाओगे भैया, जब छः सौ साठ रुपये किसने बेचा तो इसका क्या है, विक्रय मूल्य है, और कितने मुनाफे पे, दस प्रतिशत गुणे सौ बटे एक सौ दस।
अब एक, एक कितने मिला था भैया, ये छूट पे मिला था पच्चीस प्रतिशत, माना अंकित मूल्य एक्स वह एक्स रुपये था, इस पर पच्चीस प्रतिशत छूट दिया था, कितना लिया था पचहत्तर। बस काट दो, एक जीरो से एक जीरो कट गया भैया, ग्यारह छक्का छाछठ, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, चार दूनी आठ सौ अट्ठे आठ सौ रुपये, आठ सौ रुपये इसका पीपी था। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य से छः सौ रुपये अधिक है। किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य से छः सौ रुपये अधिक है। यदि दुकानदार बारह दशमलव दो पाँच प्रतिशत की छूट देता है और सत्रह प्रतिशत का लाभ कमाता है तो उस वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? टाइम स्टार्ट। भैया टाइम अप हो। किसी वस्तु, वस्तु का अंकित मूल्य देखो छः सौ रुपये है, लागत मूल्य छः सौ अधिक है, बारह दशमलव दो पाँच प्रतिशत की छूट देकर सत्रह प्रतिशत का लाभ, उस वस्तु का लागत मूल्य। भाई माना उसका सीपी कितना था, यक्स रुपये था, पीपी कितना था बाबू, तो यक्स प्लस छः सौ, छः सौ अधिक है, ये हो गया। वह लाभ किस पे कमा रहा है भाई, लाभ क्रय मूल्य पे कमाता है, तो यक्स गुणे एक सौ सत्रह बटे सौ बराबर छूट अंकित मूल्य पे होगी, इतना गुणे देखो बारह सही एक बटे दो बारह दशमलव दो पाँच का, तो इसे बारह से पच्चीस बटे सौ लिख सकते हैं, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, बारह चौका एक अड़तालीस, उनचास बटे चार प्रतिशत है भाई, सौ में घटा कर लिखते हैं, सौ चौके चार सौ, चार सौ में उनचास आपका घट जाएगा बाबू, ठीक है। तो देखो दस में से नौ गया एक, नौ में से चार गए पाँच, तीन सौ इक्यावन हो गया, गुणे थ्री फाइव वन अपान फोर हंड्रेड। अब देखो सरल कर दो भैया, दो जीरो से दो जीरो आपका कट गया, एक सौ सत्रह त्रिक तीन सौ इक्यावन। अब देखो क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, चार का गुणा इसके साथ हो जाएगा, four x equal to three x plus छः त्रिक अठारह सौ, तो थ्री एक्स इधर चला आएगा, four x minus three x equal to अठारह सौ, तो एक्स बराबर अठारह सौ। भैया उस वस्तु की लागत मूल्य क्या थी, अठारह सौ रुपये थी। ओके चलिए बहुत अच्छी बात। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को हमारे लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन का बेल जरूर ऑन कर लो, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।